Hare Krishna everyone, welcome to another session of Aindra Prabhu और आज जो हम बात करने जा रहे है बहुत ही mystic life of Aindra Prabhu है कि वो कितने mystic है और कहा कहा उनको क्या क्या relaxation हो रही थी और वो सब शेयर कर रहे थे, वो कुछ भी नहीं चुपा रहे थे वो सब बता रहे थे, as if he was a communicator from the spiritual world वो पता रहे थे कि कैसे सिरा फरी नाम लेके इतना शुद्ध नाम लेके भक्ती में everything is possible जो जो वो उन्होंने realizations बताई और कैसे उन्होंने just एक जगा बैठके chant करते हो है पूरे world को change किया और कैसे he was so merciful to the Russian devotees और Russian devotees का आगे बढ़ने में और बहुत सारे जो Russian devotees हैं जो कीरतन में 24 hour कीरतन पार्टी के member है it is all because of the आइंदरा प्रभू जो उन्होंने ऐसा किया so एक और व्यक्ती थे भगवान दास जो American थे जो आइंदरा प्रभू को ना देख रहे थे उपर से you know in the गुरुकुल की building से देख रहे थे और वो देख रहे थे कि एक बंदा जो है ना staircase में है और बहुत ही गंदे तरीके से dressed up है like in rags है और वो क्या कर रहा है उसने ankle belt पहने हुए अपनी thick cotton socks के उपर और कीरतन कर रहा है और face एकदम stubborn है और एकदम reddish है और सन्यासी भी लग रहे है और पता नहीं क्या लग रहे है पर वो देख रहे थे और it seemed as if he was unapproachable और वो सोच रहे थे कि मैं इनसे कब कैसे मिल सकता हूँ लेकिन उनके appearance है ऐसा लग रहा था कि जैसे सबको पहली बार आइंद्रा प्रभू से मिलके ऐसा लगता था कि यीज प्रोच सब्सक्राइब तो पुरान प्रभू जा रहे थे और वो देख रहे थे कि भगवान तसप्रभू जो है उनको देख रहे है तो भगवान प्रभू करते है अरे भगवान दुसिस आइंद्रा आपको मिलना चाहिए ये थर्ड फ्लोर में रहते हैं 89 नमबर हूम में तो एक बाइ भगवान जो थे उनको याद आया अरे ये आइंद्रा है जिनकी मैं व्रिंदावन मैलोस जो है हर रोज सुनता हूँ और एक साल से हर मौनिंग में सुन रहा हूँ ये वो एंद्रा है और वो 89 नमबर में रह रहे हैं और उन्होंने बहुत एक दिन कोशिश करके उनके रूम के वहाँ गए तो उन्हों देखा कि रूम के बाहर एक सकल और दो हड़ियां लगी हुई थी और लिखा हुआ था कि लोगों को डिस्करेज किया गया था कि इस रूम को नौक करने के लिए तो फिर भगवान दास प्रभू ने वापिस आ गए तो भगवात पुरान प्रभू ने पूचा क्या तुम आइंदरा से मिले नहीं मैं नहीं मिला क्योंकि उनका रूम इतना स्केरी लग रहा है भार से ऐसा लग रहा है तो भगवात पुरान प्रभू ने का अरे तुम जाओ तो सही एक बार बात तो करो और लोगों के लिए जो उनको डिस्टर्ब करते और फाइनली भगवान प्रभू ने एक बार हिम्मत करके उनका दर्वाजा नौक किया तो आइंदरा प्रभू ने धीरे से दर्वाजा खोला और भगवान प्रभू को अंदर बुलाया और एकदम छड़ी लगा दी जैसे पारिश लगा दी कोशन्स की और भगवान प्रभू कहते मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे कि मैं एक इंटेरोगेशन रूम में हूँ और मेरे से इतने सारे सवाल पूछे जा रहे हैं और ये चानबीन कही जा रही है कि मेरी जो है स्पिरिच्वल प्राक्टिस कैसी है तो आहिंद्रा प्रभू को ये बताया कि मैंना पूरा दिन जो है हरी नाम लेता रहता हूं सौफ्टली ताकि मेरी जो साउंड वाइब्रेशन है उन्होंने अपने गले में से गिरिराजी की छोटी सी शीला जो उन्होंने आज लॉकेट अपने गले में पहनी हुई थी निकाल आहिंद्रा प्रभू में बच्पन वाली जो होती है ना बच्पने वाली एकसाइटमेंट और खुशी आई और उन्होंने भी दिखाया और भगवान प्रभू को कहा अरे भगवान तुमको ना थोड़ी बड़ी शीला को भी वर्शिप करना चाहिए तुम गिरिराजी की श सारी शिला थी और उन्होंने का कि अभी मैं इन शिलाओं को वर्शिप नहीं कर रहा तो तुम इन में से ले लो भगवान प्रभू बहुत खुश हुए और उन्होंने वो शिला ले ली और आहिंद्रा प्रभू ने उनको इंस्ट्रॉक्शन दिया कि जब तुम इनकी अठाई खिलाना यह बहुत खुश होएंगे और फाइनली वो शिला लेके भगवान प्रभू अमेरिका वापिस चले गए लेके 96 में वो दुबारा वापिस आए और आहिंद्रा प्रभू ने उनको 24 आर कीर्थन पार्टी में लेट नाइट के शिफ्ट में सेवा दे दी औ और उनको एक और शिला दी और जब कीर्थन खतम हो जाता था इवनिंग में तो सब लोग जो थे आएंद्रा प्रभू के रूम में गुरूप बन जाता था वहां पे प्रशादम मिल रहा होता था सब कृष्ण के बारे में बात कर रहे हैं कभी-कभी वो टॉप जो होती थी आधी अर्ध रातरी तक चलती थी कभी मंगला आरती तक और कभी कभार तो गुरु पूजा तक होती थी सारी चीज़े जोती वह रगात्मिका भक्ति के बारे में थी प्योर डिवोशन क्रिश्णा के लिए कि अपने हाट में कैसे क्रिश्णा के लिए एक्टरनल बहुत पर अधा क्रिश्ण की लीला के बारे में बोला जाता था तो आहिंदरा प्रभु वेरी स्ट्रिक्ट वह कहते थे पहले तत्व जानो और वह कहते थे कि हरे क्रिश्ण महा मंतर क्रिश्ण बलराम मंदर में चांट करना ही जो है जीवन का परफेक्शन है सब कुछ मिल जाएगा यहां पर आपको सब रिलाइजेशन हो जाएगी जो नाम है ना हरी नाम वो आपके जो रिदे का मिरर है उसको इतने अच्छे से क्लीन कर देगा कि आपका जो सिद्ध दे है जो आपकी स्पिरिच्ट स्पिरिच्वल आइडेंटिटी है वो रिवील हो जाएगी तो भगवा में और फिर एक मिस्चीवियस स्माइल देखे हुए उनका बीट बैग उनके हाथ में पकड़ाते हुए का कीप चांटिंग हरे कृष्णा सब पता चलेगा तो भगवान प्रभु ने उनसे बेख किया प्लीज प्रभु मुझे बताइए ना बताइए ना तो आहिंद्रा प लेता हूं ना तो मेरा गला खराब हो जाता है लेकिन वहां मैं कोई भी नोट ले सकता हूं कितनी देर तक गा सकता हूं कोई भी अलंगकार जो है अपनी नोट्स में ला सकता हूं जब भी मुझे मन करे मैं राधा-शाम के लिए यह सकता हूं और वह आटमार्टिकली मेरी इसमें मेनिफेस्ट हो जाता है तो भगवान प्रभु ने का कि अरे फिर इसका मतलब स्पिरिच्वल वर्ल्ड में सीखने की जरूरत नहीं है सब आटोमाटिकली आता है तो आइंद्रा प्रभु ने का नहीं सीखना तो पड़ेगा मुझे लदीता देवी ने यह सब सिखाया और जब भगवान प्रभु ने यह सुना तो वो एकदम स्पीचलेस हो गए जैसे कि उनकी सांस जो है उनके हलत में अटक गई हो आइंद्रा प्रभु ने उनको थोड़ी देर देखा और कहा बहुत नेक्टर है बहुत अम्रित है वहाँ पे भगवान ने तुमें बता नही प्रभु ने का क्या हूँ गया कुछ हुआ है क्या आइंद्रा प्रभु ने नौट किया कि हा और इतना सुबक सुबक के रो रहे थे जब वो थोड़े से कंपोज हुए तो उन्होंने बताया तुमें बता है मैंने आज फूलों का गालेंड बनाया अपने लिए मैंने उसको एक यंग गोपी को दिया उस गोपी ने दूसरी गोपी को दिया और उसने तीसरी गोपी को दिया और फाइनली वो राधारानी के पास गया और राधारानी ने वो गालेंड है ना मेरे शाम सुंदर के दले में डाल दिया और ये सुनके ही भगवान दास अगें स्पीचलेस हो गए उन्होंने का कहा कब हुआ कैसे हुआ ये सब कुछ तो आइंदरा प्रभु ने का अरे अभी अभी हुआ मैं अपने रूम में जपा कर रहा था ये सब तब हुआ है तो सब जो है ना सारे डिवोटीस के साथ ना ये आइंदरा प्रभु का experience जो था ना बहुती ज़्यादा मावलिस रहता था तो एक बाए आइंदरा प्रभु बहुत enthusiastic थे कि उनके पास जो रुशियन डिवोटीस आए especially Soviet Republics के ये वो डिवोटीस थे जिन्नोंने बहुत साथा harassment persecution, physical attack को bear किया था early days of the practice मैंने एक बुक डाली थी salted bread उसमें रुशियन डिवोटीस का struggle है कि कैसे उनको हरी नाम लेते हुए जेल में डाल दिया जाता था उनके साथ बहुत जादा बत सुलूखी की जाती थी मारा जाता था कईयों की life चली गई कईयों की lifetime injury आ गई उन डिवोटीस के प्रती आएंदरा प्रभू का नव बहुत ही विदे कोमल था क्योंकि वो labor camps से आये थे psychiatric hospitals में उनको डाला गया था एक रात को 94 की बात है year 1994 की बात है आएंदरा प्रभू rest कर रहे थे अभी आधी अदूरी नीद में ही थे तब उनको लगा कि कहीं से आवाज आ रही है उन्होंने देखा कि उनके जो निताई सची सुता है ना वो बोल रहे है उनके lips हिल रहे है पर क्योंकि उनका ceiling frank थोड़ा crack crack करके चल रहा था ना तो आएंदरा प्रभू छुपके से उठे उन्होंने अपना fan को close किया देख सुनने के रहे हैं कि ये निताई सची सुता बोल के आ रहे है लेकिन उनको कुछ समझी नहीं आ रहा वो कोई foreign language में बात कर रहे थे और मुझे समझी नहीं आ रहा और मैंने उनको कहा भी कि आप क्या बात कर रहे हैं फिर भी उन्होंने मेरे को reply ने दिया और next morning आएंदरा कहते है जब मैं उठा तो मेरे दरवाजे पे knock हुआ और मैंने खोला तो देखा वहाँ पे इडर्ड था वो मॉस्को से आया था वो फर्स टाइम आया था वो 24 आर कीटन पार्टी को जोईन करने आया उसको इंग्लिश अच्छे से नहीं आती थी वो हिचके चाते हुए फंबल करती हुई इंग्लिश में अक्सेंट था और जब उन्होंने वो सुना उनको लगा अरे इसी भाषा में तो मेरे निताई सची सुता रात को बात कर रहे थे तो उनको समझाया कि उनके निताई सची सुता जो है रशियन बोलते हैं और तब से तो आइंद्रा प्रभू का जो जुकाफ था और जादा रशियन के प्रती हो गया अब जो एडर्ड आया था वो फर्स रशियन डिवोटी था जो 24 आर कीतन पाटी को जोईन करने आया वो मेंबर था रोस्टोव और डॉन टेंपल का रशिया में और जो की बहुत बार और्थोडोक्स क्रिष्टियन कजाक मिलिटेंस त्वारा से अटाक किया गया था और कई बार उसको मारा गया उसको इतनी बुरी तरह से मारा गया कि उसके एक ब्रेन में इंजिरी हो गई थी और वो कहीं महीने थक जो था आईसियू मेरा इतना हो गया था कि उसकी मढने वाली कंडिशन हो गई थी सम्हाव वो बच गया और वो व्रिंदा बनाया आईंदरा प्रभू ने उसका नाम रखा आधी रसा उन्होंने का अरे आधी रस मतलब ओरिजिनल मेलो जो राधा और शाम के बीच में है वो मेलो तो उन्होंने का कि मैं तुम्हें एडर्ट से नहीं बताऊंगा मैं तुम्हें आधी रस बुलाऊंगा और आधी रस ने जब आईंदरा प्रभू का कीरतन सुना और वो बिल्कुल चूटी फूटी इंग्लिश बोलते हुए वरिंदा बना है उनको कुछ नहीं पता था कि कौन सा इंस्टूमेंट कैसे प्ले करना है पर रात की शिफ्ट जब आईंदरा प्रभू ने उनको लगाई और उन्होंने बहुत गेलिजेंटली औरनेस्टली प्राक्टिस किया तो वो एक रेगुलर कड़ताल प्लेयर बन गए कीरतन में और उन्होंने ये सर्विस व्रिंदावन में तब तक करी 2012 तक जब तक उन्होंने अपना शरीर नहीं छोड़ा आक्चली जो आदी रस प्रभू थे जो एडर्ट थे वो हाइपोग्लाइसीमिक थे मतलब उनका शुगर लेवल इतनी जल्दी गिर जाता था कि कई बार उनको उसकी वज़ा से फिट पड़ जाता था कई बार वो अनकॉंशियोस हो जाते थे और कई बार अगर ध्यान ना दी जाए तो उनकी एकदम मरने वाली परिस्तिती हो जाती थी आइंदरा प्रभू ने बिल्कुल एक पिता बनके जो है उनका केर किया उनको कभी भी वो फास्ट करने नहीं देते थे कई बार तो अपने हाथों से उनको खाना खिलाते थे जब उनका शुगर लेवल कम हो जाता था और एक बार ऐसा ही हुआ आइंदरा प्रभू ने उनको मना किया कि तुम्हें राधा कुन नी जाना तुम्हें मंदिर में ही रहना है वहाँ पे तुम्हारा ध्यान रखा जाएगा वहाँ तुम्हें प्रॉपर खिलाया जाएगा लेकिन आदीरस मानने वाले नहीं थे पुषवत्तम का महीना था और राधा कुन में जाके वहाँ की छट पे जाके हरी नाम कर रहे थे और उटसी में उनका शुगर लेवल इतना डिप कर गया कि वो छट से गिर गए और वो इतनी बुरी कंडिशन में आ गए थे कि डॉक्टरों ने अल्मूस जवाब दे दिया और आइंदरा प्रभू ने पुष किया उनको आइंदरा प्रभू उस समय दुविधा में थे एक तो उन्होंने एडर्ड को आधी रस को बिलकुल अपने फैमिली मेंबर की तरह पुत्र की समान केर किया उनसे बिच्वड का उनको दुख था और दूसरी तरफ राधा कुंड में पुर्शोतम मास में हरी नाम करते हुए अगर शरीर त्यागा जाए तो इससे अच्छा उस्पीशियस पासिंग ही नी लेकिन फिर भी आइंदरा प्रभू ने डॉक्टर्स को बहुत पुष किया उनको थीक होने में आठ नो महीने लग गए और आइंदरा प्रभू ने उनका ट्रीट्मेंट किया उन्होंने डॉक्टर्स को इत्ता पुष किया कि इत्ता भी पैसा लगता है इस व्यक्ति को तो मैं जो है आदी रस को ओफर करूंगा ऐसे ही एक और रश्यन डिवोटी जो थे जिन्होंने उनके बारे में सुना उन्होंने भी आइंदरा प्रभू को जोईन किया उनका नाम था इजिया दास जो मैं उसको से आये थे इन फैक्ट इतना रश्यन डिवोटी का आना शुरू हो गया कि एक रूम जो बन गया जहां पर उसको रश्यन रूम कहने लग गया था वो भी आइंदरा प्रभू की जो है कैसच सुनके जो थे इजिया दास आये थे और उन्होंने संकीरतन डिपार्टमेंट को जोईन करो और रश्या रिटर्न करते हरी नाम में वो इतना डीप डाइफ कर गए और एक और व्यक्ति जो हरी नाम सुनके आये थे वो रश्या से आये थे सुन्दर मादब वो एक हाउसोल्डर थे जो रश्या से वरिंदा बनाये थे सेवरल टाइमस अपनी फैमिली को लेके और कुछी सम Peak के क्रशना के साथ अब कर आये में उनको इतना अच्छा लगाए हरी नाम करना उनका इतना अच्छा रलेशनशिफ Krishna के साथ बन गया क्योंकि वो आइंद्रापरबू की कैसरग सुनते थे वो हर साल आने लग गए तो वह आटेते हैं कि जब वह रश्या से आते थे आते थे तो वो उनको कहते थे कि तुम हरी नाम का प्रचार करो और वो कहते थे कि जब एक साधू आपको एक इंस्ट्रक्शन देता है तो साथ में वो आपको पावर देता है उस इंस्ट्रक्शन को फुल्फिल करने के लिए इसलिए एक बार क्या किया सुन्दर माधव ने अपनी जॉब को मॉस्को में कुट किया और एक साल पूरा व्रजवास किया और आहिंदरा प्रभू ने उनको बहुत हाटली एकसेप्ट किया और जब वो मॉस्को वोपिस चले गए तो एक बार वो वृंदावन आ निपाए उ तुम जो है वृंदा वनाते वो तुमें ज़्यादा स्पिरिचूल बेनिविट देता आहिंदरा प्रभू ने एक और इंसिदेंट बताया सुन्दर माधव को कि हरी नाम जो है वो कम्प्लीटली इंडिपेंडेंडेंट है उस प्रकार से हरी नाम भी कम्प्लीटली इंडि इससे आता है और आईंदरा प्रभु ने एक incident बताया कहते हैं यही मंदिर के सामने एक तांत्रिक था जो बहुत ही powerful तांत्रिक चीजे दिखा रहा था और बहुत सारे लोग जो है उसे attract हो रहे थे मैं गया उस तांत्रिक के पास और मैंने कहा अरे तांत्रिक भाई कृष्ण तुमसे भी बड़े तांत्रिक हैं, सबसे बड़े मिस्तिक हैं, तुम यह काम इधर विंदावन में मत करो, तुम भगवान कृष्ण की सुप्रियॉरिटी को सुप्रिमिसी को एक्सेप्ट करो, तो वो तांत्रिक जो था वो बहुत जादा उफेंड हो गया, इतना उफेंड ह गया कि उफें बहुत गुसा आया, और वो वहां से चला तो गया, लेकिन कुछ दिनों के बाद आहिंद्रा प्रभू अपने रूम में बैठे थे, तो उनको लगा कि वो completely paralyzed हो गया, ऐसा था कि एस इफ उनके उपर कोई गोस्ट वाभी हो रहा है, तो उनको समझ आ गया कि य अब कुछ भी कर पाते, लेकिन तभी क्या हुआ, उन्होंने देखा, आकाश से, स्काय से, महामंत्र जो है, pure clear sound vibration की फॉर्म में उनके उपर आ रहा है, descend हो रहा है, और जैसे जैसे वो sound vibration उनके उपर आती गई, वैसे वैसे उनका complete protection हुआ, और जो वो तांत्रिक influence उनके उप पर था, वो खतम हो गया, और वो बिल्कुल independent हो गया, और यही कहते है कि देखो हरी नाम ने अपने आप manifest किया, हरी नाम चुनता है लोगों पे, कई लोगों को चुनता है, और उनकी जबान को just as an instrument लेके करता है, हमें लगता है हम अपनी fleshy जीव से हरी नाम वाइबरेट क तो व्यक्ति कहते है कि यह हरी नाम की ही causeless mercy होती है devotees के उपर और इसलिए हरी नाम हमें इस सेवा में लगाता है, तो हमें उसके लिए ना हमें बहुत privilege समझना चाहिए कि हम इस चेतन्य माप्रभू के moment में हैं और हरी नाम हमको choose कर रहा है, हमें as an instrument बढ़ा रहा है, सुन्द आइंदरा प्रभू की association से energized थे कि उन्होंने वहां पे नाम हटा प्रोग्राम शुरू किया, जिसने बहुत सारे devotees, young, interested people को attract किया, उन लोगों को भी attract किया, जो materially successful थे, musicians, producers, writers, इन सब को attract किया, और उन में से attracted, जो वहां उस नाम हटा से attract हुए, वो थे मुकुंद मुरारी और उनकी five दिव्य शक्ति माता जी, वो later on उन्होंने आइंदरा प्रभू की, जब उन्होंने बुक लिखी थी, उसको facilitate किया, इन लोगोंने आइंदरा प्रभू का जो वरिंदावन का preaching भाव था, वो रशिया में preach कर रहा, बाया internet से किया, और इतना strong preaching हुआ कि हर साल रशि वहाँ पे मॉस्को में उस समय प्रोग्राम रन करते थे, मुकुन मुरारी प्रभू कहते हैं, हम पूरी रात रात भर कीरतन करते थे, फिलोसफी, डीप फिलोसफी के बारे में discuss करते थे और प्रशादम होता था, बिलकुल व्रिंदावन स्टाइल के चड़ी, और हम कीरतन में और अपने विग्रहों को लिए समर्पित कर दी, वो ही उनका complete shelter था, वो बहुत ही friendly थे, homely थे और एक बहुत अच्छे devotee थे, वो कहते थे कि तुम शिल्ला प्रभुपात की किताबे पढ़ो, अचारे की किताबे पढ़ो, फिलोसफी को समझो, कीरतन करो, संकीरतन करो, और बहुत सारा चांटिंग करो, बस यही करना है, और यही आइंदरा प्रभु का जो संकीरतन example था, वो सुंदर माधव की नाम हटा, इतना जादा ग्रो किया, और इतना fast ग्रो किया, कि all over Russia उसकी branches खुलने लग गई, और बहुत सारे devotees जो है, उसके तुरू हरी नाम सं आशियन डिवोटीज जो है, 24 आज कीरतन पार्टी में भी आने लग गए, और उन्होंने जोइन किया, अब फर्स टाइम जब मुकुन मुरारी प्रभु अभी आइंदरा प्रभु से मिले ने, फर्स टाइम बिंदा बनाए, तो शिल्ला प्रभुपाद की समाधी के आगे कर रहे थे, बहुत दीन भाव में प्रे करने लगे, शिल्ला प्रभु पाद मुझे एक साइन दीजिये, मैं क्या करूँ, मुझे कुछ समझ नहीं आ रहे, मैं किस पे विश्वास करूँ, मैं किस पे विश्वास ना करूँ, मुझे साइन दीजिये, मुझे साधू का संग हरी नाम का संग दीजिए और फिर आठ नो महीने उनको आईंदरा प्रभू का संग मिला मुकुन मुरारी प्रभू बताते हैं कि वो उस समय की बात है जब वो इसकौन छोड़ना चाह रहे थे उनको किसी भी वहां की लीडर्शिप पे कोई ट्रस नहीं था सब मैस था वो सोच रहते मैं विंदावन जाता हूँ मैं मत्धुरा जाता हूँ गोवर्धन जाता हूँ राधा कुन जाता हूँ वहां पे मैं कोई और साधू संग करता हूँ और जब उन्होंने ये चीज आहिंदरा प्रभु से शेयर करी तो आहिंदरा प्रभु ने उनके डाउट्स पर उनको डाटा नहीं उन्होंने का देखो सब जो है ना हरी नाम में है तुम अपना संग मत चेंज करो तुम अपना भजन को इंटेंसिफाई करो तुमको सब उत और आएंदरा प्रभु ने उनको नेक्टर ओफ इंस्ट्रक्शन बुक दी भक्ति रसामरिट सिंदु दी और भक्ति विनो ठाकुड की जैवधर्म बोली पड़ने को और का कि उनकी कमेंटरीज भी पड़ो मुकुन मुरारी प्रभु बताते हैं कि वोस एक्स्ट्रीमली डिवोटेट टू शिल्ला प्रभु पाद वो कन्विंस थे कि सारी चीज़े जो है ये शिल्ला प्रभु पाद के मूमेंट में और हमें कहीं और जाने की जरूरत ही नहीं है वो शिल्ला प्रभु पाद को थू एंद थू समझते थे वो शिल्ला प्रभु पाद के मूड को समझते थे तो और जब मुकुन मुरारी प्रभु ने उनको फॉलो किया तो नाचरली और सिंपली सारी चीज़े जो है फॉल बैक करने लग गई फिलोसो wie डे कि धली साइकोल शिल्ला प्रभुपाद कहते हैं कि जो ये क्रिश्बल राम मंदर की जो तुलसी है उसके आगे कि जो सिरफ एक रज है वोही तुमको सब दे देगी तो आइंदर प्रभु अपने एक्जाम्पल से बताते हैं मैं कहीं नहीं जाता हूँ नीचे जाता हूँ संकीरतन में पार्टिस्पेट करने वहाँ पे हरी नाम के कीरतन करने में पार्टिस्पेट करता हूँ वहाँ के डिटीस के दर्शन करता हूँ बस आता हूँ सुनता हू चांट करता हूँ शिल्ला प्रभुपात की किताबे पढ़ता हूँ अपने पूर्वगती अचारेओं की किताबे पढ़ता हूँ और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए सच में मुकुन मुरारी प्रभु बताते हैं कि वो एक रियल मिशनरी थे जो इसकॉन ट्रेडिशन को बनाना चाहते थे और करिबार आयन्दरा प्रभू भी कहते थे कि पता नहीं इसकॉन के लोग मेरे मिशन को क्यों नहीं समझते, मेरे मिशनरी स्पिरिट को क्यों नहीं समझते वो ऐसे व्यक्ति थे जो एक जगा बैठके हरी नाम कीरतन करते थे और पूरी स्कॉन सोसाइटी को उन्होंने एनरजाइज किया वो कहते हैं कुछ जादा करनी की जरूरत निया एक जगा बैठके हरी नाम करो सिर्फ अपने स्पिरिच्वल बैनिफिट के लिए तुम हरी नाम मत करो पर कि उससे पूरी स्कॉन सोसाइटी में जो है फाइदा होएगा यह क्या है हम अपने सेंस ग्राटिफिकेशन के लिए हरी नाम संकीरतन नहीं करते हैं बलकि हम इसकॉन सोसाइटी के लिए करते यह एक यग्य है और यह हम इसको शिल्ला प्रभुपाद की बॉड़ी के लिए करते हैं और इसकॉन जो है वो शिल्ला प्रभुपाद की जो है body है और वो Russian devotees को बहुत प्रेम करते थे सच में बहुत प्रेम करते थे although वो उनके साथ बहुत strict भी रहते थे for certain reasons पर लेकिन वो ये भी कहते थे कि Russian devotees जो है ना बहुत wonderful है बहुत talented है लेकिन वो थोड़े sentimental भी है इसलिए आइंदरा प्रभू उनको lot of attention और care देते थे एक बार मुकुल मुरारी प्रभू अपना एक incident शेयर करते हुए बताते हैं कि एक बार आइंदरा प्रभू ने उनको अपने room में बुलाया और का कि तुम्हारा सब सीख चल रहा है ना तुम्हारी wife के साथ क्योंकि कल शाम को मैंने तुमको देखा कि तुम अपनी wife और तुम दोनों बहुत coldly एक दूसरे से बात कर रहे हो ऐसा होगा तो तुम्हारी spiritual life के लिए कोई भी फाइदा नहीं होगा तुमको ध्यान देना चाहिए तुम रजवास नहीं कर पाऊगे मैं तो फैरा बाबाजी मिरको कोई भी experience नहीं है इन सारी चीजों में मैं तो सिरफ अपनी सेवा में ही लगा रहता हूँ तो मैं तुम्हें advice भी नहीं कर सकता और जब मुकुन मुरारी प्रभू ने ये सुना तो he was actually very much touched कि कितना वो हमारी spiritual life का as a fatherly figure ध्यान रख रहे हैं वो कितना इनका care कर रहे है in every possible way तो when मुकुन मुरारी प्रभू और उनकी wife जब Moscow वापिस हुए उन्होंने भी एक नाम हटा program शुरू किया जैसे सुन्दर माधा प्रभू का और उन्होंने वहाँ पे आइंदरा प्रभू स्टाइल preaching और मूड को किया बहुत सारे साल पे और फिर मुकुन मुरारी प्रभू जो है Moscow temple के president बने और 2005 से मुकुन मुरारी प्रभू कहते हैं कि हम जो है regular outdoor हरी नाम संकीरतन जो है throughout summer वहाँ पे करते हैं जो कि आइंदरा प्रभू का desire था और उनकी preaching से हमने inspiration लेके किया और वो बहुत lively और enthusiastic कीरतन होता है यह हमारी offering है उनके pleasure के लिए और वो बहुत happy थे जब हमने उनको बताया कि ऐसे ऐसे हम एक minute to minute detail उस कीरतन की उनको बताते थे और वो बहुत खुश होते थे वो सुनके हमारा नाम हट्टा प्रोग्रम बहुत successful हुआ वो हरी नाम संकीरतन बहुत ज़्यादा successful हुआ और बहुत सारे devotees ने फिर ये जाना in fact कीरतन इतना revolution लेके आया रशिया में कि even Siberia जैसे remote area जहां पे इतनी ज़्यादा थंड पड़ती है वहाँ पे भी regular हरी नाम संकीरतन हुआ और बहुत सारे traveling संकीरतन पार्टी जो थी organize थी गई in fact वहाँ पे एक कीरतन academy भी खोली गई to musicians को train करने के लिए southern city of norvostlik का जहां पे बहुत सारे devotees जो थे आयंदरा प्रभू को लिखते भी थे और वहाँ पे विरिंदावन भी आते थे उनसे advice लेने भी आते थे और बहुत सारे Russian devotees ने 24 hour कीरतन पार्टी जो है join करी और बहुत लंबे समय से वहाँ पे रहे उन में से थे प्रेम अमरिता दास, सिवानन दास, महामुनी दास, वेदान्त कृत दास, परम पुर्शा दास, विशिष्ट दास, राधे शाम दास ये सब साइबीरिया से थे और तमाल कृष्ण दास जो एक professional musician और DJ थे जिनोंने आयंदरा प्रभू को बहुत help किया उनकी audio recordings को edit करने में और produce करने में उन्होंने आयंदरा प्रभू की कम से कम नहीं तो half dozens of DVDs जो हैं produce करने में help किया तो आपने देखा कि कैसे आयंदरा प्रभू कितने fatherly थे Russian devotees के लिए क्योंकि उनके निताई सची सुता जो थे Russian बोलते थे और वो कितने tender hearted और fatherly figure थे so आगे क्या हुआ उनकी life में और क्या-क्या mystic incidents थे और कैसे आयंदरा प्रभू उन सब के लिए open थे सब को बताते थे कि डूब जाओ डूब जाओ इस रस्में डूब जो हरी नाम के रस्में इसमें फायदा ही फायदा win-win situation है और कैसे आगे उनकी life में और क्या-क्या हुआ जानेंगे next class में क्योंकि the series is going more and more excited now. Hare Krishna everyone, we will meet in the next class. Bye-bye.